डिबिया गिरने व Stove Fatne से झुलसने के मामले लगातार होने के बावजूद भी लोग एहतियात बरतने की कोशिश नहीं करते और हो जाते हैं हादसों का शिकार। थाना मझोला क्षेत्र के गांव मनोहरपुर निवासी नेतराम के यहां भी Stove Fatne से एक ऐसा ही हादसा पेश आया, जिसमें उसकी 18 वर्षीय सर्वेश नामक बेटी खाना बनाते वक्त Stove Fatne से लगी आग की वजह से बुरी तरह से झुलस गई। परिजनों ने बताया कि हादसा Stove में ज्यादा हवा भरने की वजह से हुआ है। परिजनों ने सर्वेश के कपड़ों में लगी आग को किसी तरह से बुझाया और उसे फौरन ही जिला अस्पताल ले जाया गया, जहां चिकित्सकों ने गंभीर रूप से Jhulsi सर्वेश को भर्ती करा लिया। युवती के झुलसने की सूचना जब पुलिस को दी गई तो क्षेत्रीय एसआई अस्पताल पहुंचे और Jhulsi युवती के संबंध में परिजनों से जानकारी कर वापस लौट गए। घटना की जानकारी देते हुए घायल के भाई होरीलाल ने सिटी न्यूज संवाददाता को बताया।
जी Stove पर खाना बना रही थी Stove फट गया।
हाँ। कब की घटना है ये?
ये कल आठ बजे की है शाम की।
क्या करती है ये? बच्चे पढ़ने जाती है?
जी नहीं ना पढ़ने नहीं जाती है घर में रहती थी।
और घर में रहती है? कैसे फटा Stove क्या हुआ था सब?
जी एक हवा भर रही थी उसमें इसने ध्यान नहीं करा हवा ज़्यादा आ गई तो फट
हम्म। क्या हुआ उसके बाद जब आग लगी तो किस तरीके से बुझाई आपने?
जी फिर तो मैं घर पर नहीं था और उन्होंने बच्चों ने बताया मिस बोले ऐसा सब बुझाई पानी उनी डाला था इसके ऊपर तब जाकर आग बुझाई कपड़ों में लग गई थी।
जी।